लोटस आयरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पर्चौधरी आज हम बात करेंगे पैर के तल्वे हमेशा गर्व क्यों रहते हैं कुछ इसके कारण है मैं आपको बता रहा हूं तो आएक शुरू करते हैं आज के वीडियो पैरों में दर्व होना एक आम सबस्या है लेकिन कई लोगों को पैरों के तल्वों में जलन चुबन और गर्माट का एसास होने लगता है पैरों के तल्वों में गर्मी महसूस होना आम होता है लेकिन कुछ इस्तितियों में पैरों के तल्वे में गर्मी लगना कुछ बीमारियों का संकेत भी हो सकता है फंगल इंफेक्शन डाबडीच और कई अनिस्तितियों की बज़े से पैरों के तल्वों में गर्म हो सकती है तो आए जानते हैं पैरों के तल्वों में गर्म होने के कारण पहला है शरीर में पोसक तत्तों की कमी सरीर में पोसक तत्तों की कमी होने पर आपको पैरों के तल्वों में गर्महट महसूस हो सकती है फॉलेट, बिटामिन B6 और बिटामिन B12 की कमी से पैरों के तल्वे गर्म हो सकते हैं दर असल इन पोसक तत्तों की कमी से निरुपैथी से जुड़ी दिक्यते होने लगते हैं दूसरा है diabetes neuropathy को डियाबिटीस रोगियों को पेरों के तल्मों में गरमाट हो सकती है तेपीटेज निरोपथी गरमों तल्मों का सबसे आम करणों में से एक है जुंजुनी हाथ पेरों में सुन्निता जैसे लक्षन भी नजर आते हैं तीसरा, Pagnency Pagnency में सरीर का तापमान बढ़ जाता है इस इस्तिति में सरीर में हार्मोनल बदलाव होते हैं इसकी बज़े से पैरों के तल्वों में गर्म हाट होने लगती है इसके अलाबा सरीर में तरल पदार्थ बढ़ जाता है यह भी गर्म तल्वों का कारण बन सकता है चौता है मेनपोच मेनपोच के दोरान सरीर में हार्मोनल बदलाव हो जाते हैं इससे सरीर में तापमान बढ़ जाता है इसकी बज़े से पैर के तल्वे गर्म हो जाते हैं आपको बता दें कि 45-55 की उम्र की महिलाओं को मेनोपॉस से गुजरना पड़ता है। हाइपो थारेज्मी जब थारेट का इस तर सामाने से कम होता है तो इस इस्तिती को हाइपो थारेज्मी के रूप में जाना जाता है। इस इस्तिती में आपके पैरों में जुंजनी और दर्द का अनवब हो सकता है। साथ पैरों के तल्वों में गर्माट भी मसूस हो सकती है। दरसल थारेज्मी हार्मोन का इस तर गिरने पर तंत्र का छती होती है। तो यह तहां हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जूरू बताएं। धन्यवाद। क्यूर करके दूरू वाओगातार नवी का वीडियों को आपके भीा का माटें। ज问 समसल वीडियों नवीडियों फो स्ल सूपिरंग। करचे वीड़का है झां, भीड़का है।